तक है फ्रलो फ्रेंज़ वेल्कम टू दू इस वीडियो क्लास में मैं डिसकस करूंगा स्सी के सभी एक्जैम्स के लिए एप्लाइट ग्रामर का और बेसिक का पाथ सेकेंड और इस पुरी सीरीज में मैं आपको एससी के जो बहुती पॉपुलर बुक है प्लिन और एक बात मैं कहना चाहूंगा कि इस पार्ट 2 को देखने से पहले इसका पार्ट 1 आप जरूर देखें तभी आपको concepts clear होंगे और SSC के सभी exams में जो grammar आती है वो applied grammar आती है grammar का application path आपको आपको सीखना है ग्रामर को रटना नहीं है understanding based grammar को आपको समझना है और common sense approach को आपको अपनाना है तो इस तरीके से यदि आप तैयारी करेंगे तो definitely आप high score कर पाएंगे तो चलिए देखते हैं देखें ये second path है इसमें may, might and must इनको हम समझेंगे और इनको किस तरीके से हम grammar में use करते हैं किस तरीके से लग-लग uses इसके होते हैं इसको हम देखेंगे अब देखें में and might इन दौनों में क्या difference है एक simple difference तो ये है कि may present tense में use होता है और might इसका past equivalent है व बात करेंगे तो उसमें may use नहीं होगा might use होगा एक तो आपको ये समझना है और इस से related में और might related जितने भी points हैं मैं आपको सारा बताऊंगा तो इसको आप ध्यान से देखिए to express future possibility देखें में actually possibility के लिए इसको आप बोल रहे हैं यहां पर के possibility लिखा हुआ है लेकिन probability word होत हो probability मतलब बहुत कम संभावना हो तो यहीं पर difference आता है can में और may में can actually हम use करते है possibility के लिए जहां पर आपको जहां पर किसी काम का होना लगबग तय है में का मतलब होता है कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता और might से भी हम possibility बताते हैं लेकिन might का आर्थ होता है कि आपको context देखना होगा ठीक है कि कहां पर आपको can लगाना है कहां पर में लगाना है और कहां पर आपको might लगाना है हलाकि might को हम spoken English में ज्यादा commonly use करते हैं अब देखिए कुछ example sentences हैं यहां पर इनको आप देखिए it might rain later अब यहां पर might लगा हुआ है इसके स्थान पर आप may भी लगा सकते हैं हलाकि might को हम weak possibility के लिए लगाते हैं तो लेकिन may के स्थान पर might भी लगा सकते हैं it might go अब इसमें एक शीज़ आप देखिए कि might के बाद यहां पर देखिए यह वर्ब की जो form है यह first form आईगी अब examiner क्या करेगा किस might में rain के साथ यहां पर rains कर देगा जबकि सभी model verbs हैं may, might, can, could, should इन सभी के साथ वर्ब की first form हम लगाते हैं ठीक है I might go यह भी सही है और देखिए यहां पर देखिए I wouldn't talk to Alex right now मैं Alex से अभी बात नहीं करूंगा he may still be upset मतलब वो हो सकता है कि वो upset हो after his team lost जबसे उसकी team हारी है वो हो सकता है कि वो upset हो यहां पर एक probability हम बता रहे हैं ठीक है यहां पर हम एक probability बता रहे हैं तो इसलिए हमने may be का प्रियोग किया है may ना प्रियोग करके may be क्योंकि हम यहां पर होना बता रहे हैं कि वो हो सकता लगाते हैं अब देखो शी माइट भी लेट बिकॉज अब दपलिक ट्रांसपोर्ट पबलिक ट्रांसपोर्ट एक रीजन हो सकता है लेकिन इसकी पॉसिबिल्टी बहुत ही कम है कि वो किसी और रीजन से भी लेट हो सकती है तो इसलिए यहां पर यह माइट का प्रियोग किया है तो यह आपको कॉंटेक्स देखना पड़ेगा अब देखें नीचे लिखा हुआ है माइट इस यूज्ड मोर्फिक्वेंट्टी देन में इस्पोकर इंग्लिश बिकुल सही कि स्पोकर इंग्लिश में हम माइट का यूज जादा करते हैं तो यह सरल है इनको समझना को इ यानि कैन को आप अपने फ्रेंड्स के साथ यूज करेंगे और मे को आप अफिशल सिस्टूइशन में यूज करेंगे तो यह आपको समझना है परमीशन का देखिए यहां पर है यहां पर आप देख सकते हैं और इसमें जितने भी इंपोर्टेंट पार्ट होंगे उसको मै अपने तब से कुछ additional sentences भी मैं आपको practice कराऊंगा देखिए you may leave the table once you have finished your meal एक बार आपने खाना अपना समाप्त कर लिया है तो उसके बाद आप table को छोड़ सकते हैं वहां से जा सकते हैं तो इस तरीके से में थोड़ा सा polite माना जाता है इसलिए यहां पर यह हम may use कर रहे हैं can हम use करते हैं informal situations में अपने friends के साथ और अपने दोस्तों के साथ और may not भी आप बोल सकते हैं negative यदि permission किसी को कुछ करने से आप रोक रहे हैं तो आप may not बोल सकते हैं लेकिन यहां पर भी verb की first form आईगी इसको आप ध्यान से सुनिए क्योंकि examiner यहां पर इस तरह के sentences देते है कि यहां पर may not के साथ इसमें park में ass लग जाएगा जो गलत होगा ठीक है यहां पर may not के बाद take में ass लगा देंगे जो की गलत होगा तो कभी कभी काफी लंबे-लंबे sentences दिये जाते हैं जिसमें एकदम से पता नहीं पढ़ता है अभी तो मैं आपको explain कर रहा हूँ तो आपको पॉर का मतलब है कि permission मांगना तो उसमें भी हम में का यूज करते हैं may I sit next to you यह official situation है ठीक है may I borrow your pen जैसे जैसे अपने boss से आप pen मांग रहे हैं तो आप में लगा सकते हैं लेकिन अपने friends से आप pen मांग रहे हैं तो can आप लगा सकते हैं ठीक है तो यह तो सरल है अब देखिए can is used more frequently than may in spoken English definitely can का हम यूज ज़्यादा करते हैं spoken English में क्योंकि जब हम English बोलते हैं तो वो informal situation होती है में को हम polite फुरा सा मानते हैं फुरा सा formal होता है और could को भी हम permission के लिए use कर सकते हैं और could भी formal ही होता है अब देखिए यह important है यहाँ पर यह लिखा हुआ है important यानि यह काफी exam के लिए काफी important है माइट जो है वो past equivalent है किसका मे का यदि sentence past में है तो वहाँ पर आपको मे नहीं लगाना है वहाँ पर आपको past लगाना है देखिए looking at the clouds he said it may rain the next day मतलब बादलों की तरब उसने देखा बादलों की तरब देखते हुए उसने कहा कि कल बारिश हो सकती है अब he said देखिए यह past tense में है he said तो इसलिए यहाँ पर यह मे का प्रियोग गलत है मे का past equivalent क्या होता है might इसलिए नीचे वाला जो green color में जो sentence दिया है वो आपका सही है इस पूरे video class में गलत sentences जो है incorrect उनको मैंने red color में लिखा है और सही sentences को मैंने green color में लिखा है तो यह भी एक बहुत important point है और यहाँ पर देखिए यह भी बहुत important point है we eat so that we can live यह sentence गलत है गलत क्यों है क्योंकि देखिए इसमें दो path है sentence में एक यह path है और एक यह path है ठीक है तो यह है main path इसको grammar की language प्रिंसिपल clause बुलते हैं लेकिन इनसे आपको डरने की ज़रुत नहीं है यह बहुत simple चीज़ा होती है we eat यह तो एक main sentence हो गया और so that we can live यह ह गया यह वाला जो path है so that we can live यह इस वाले path पर dependent है इसको आप independently नहीं बोल सकते इसलिए इसको हम बोलते हैं dependent clause यह है we eat जो है यह principle clause है so that we can live यह independent clause है तो जब हम purpose की बात करते हैं इन दोनों clauses को जोड़ते हैं इन दोनों clauses को जोड़ते हैं और इन दोनों clauses के बीच में so that that या in order that आता है तो इसमें हम हमेशा में का प्रियों करते हैं can का नहीं कि देखने में काफी सिंपल सा सेंटेंस लग रहा है लेकिन जब एक्जाम में आयेगा तो अक्सार इस्ट्वेंट्स इस तरह की गलतियों में या इस तरह के सेंटेंस इसमें गड़बड़ा जाते हैं तो इसका सही सेंटेंस क्या होगा we eat so that we may live we can live नहीं we may live यह ग्रामर का एक यह पाद भी बहुत इंपॉटेंट है कि में का यूज हम विशिस किसी को विश करते हैं कि भगवान करें आप खुश रहें भगवान करें आपको सफलता मिले तो इसमें हम में को ही यूज करते हैं में के अलाबा किसी और दूसरे मॉडल वर्ब को हम यूज नहीं करते और इसका structure आप अच्छे तरीके चे समझ लें, पहले में आएगा, फिर subject आएगा, फिर verb की first form आएगी, फिर object या बाखी चीज़ आएगी, अब यहाँ पर देखिए, May you both live a long and happy life together, भगवान करें कि आप दोनों एक अच्छी और खुशी, खुश लाइफ जीएं, साथ में, ठीक है, तो इस sentence को एक couple के लिए, merit couple के लिए बोला जा रहा है, तो देखिए सबसे पहले मे है, उसके बाद you subject है, इसके बाद both है, और उसके बाद live verb है, ठीक है, तो यह यहाँ पर इस तरीके से यह structure होगा, इसको आपको follow करना है, और may the new year bring you love and happiness, तो इसमें पहले मे है, फिर new year subject है, फिर bring verb है, may all your wishes come true, भगवान करें, आपकी सारी इक्छाएं पूरी हो जाएं, तो यहाँ पर wishes के साथ देखिए, कम लगा हुआ है, इसमें यह आप कम से लगा हो जाएगा, यहाँ पर नीचे देखिए, इस वाले sentence को चलिए देखिए, may the force, be with you, force मतलब भगवान की जो शक्ती है, उसकी इसमें बात हो रही है, may the force, be with you, भगवान करें के उसकी जो शक्ती है वो आपके साथ हो, तो चुकि होने के लिए हम लगा रहे हैं, इसलिए पहल हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, may all your wishes comes true, अब wishes कैसी वर्ब है, plural वर्ब है, इसमें ऐसे लगा हुआ है, plural वर्ब है, तो wishes, wishes noun है, वर्ब नहीं है, noun है, plural noun है, तो यहाँ पर यो वर्ब आएगी, वो plural में आएगी, ठीक है, जैसे हम क्या करते हैं, he के साथ गोज लगाते है हैं, दे के साथ गोज लगाते हैं, he goes मैं बोलूँगा, she goes मैं बोलूँगा, लेकिन दे के साथ गोज बोलूँगा, उसी तरीके से यहाँ पर wishes के साथ कम आएगा, कम नहीं आएगा, इसलिए यह sentence गलत है, यहाँ पर red color में मैंने लखा है, और यहाँ पर देखिए, may the odds, ever in your favorite, ever in your favor, odds का मतलब होता है possibility, किसी काम के होने की possibility, may the odds, अब यहाँ पर may लगा दिया, subject लगा दिया, वर्ब कहा है इसमें, वर्ब इसमें मिसिंग है, यह देखने में sentence सही जैसा लग रहा है, लेकिन वर्ब नहीं है, may the odds, भगवान करें कि जीतने की जो संभावना है, वो सफल होनी की जो संभावना है, वो हमेशा आपके साथ हो, यह sentence का मतलब है, may the odds be ever in your favor, यहाँ पर be आना ज़रूरी है, यह subject है, यह मे है, लेकिन इसके बाद वर्ब जो है, इसमें missing है, तो इस तरीके से इन सारी चीज़ों को आपको समझना है, और इस तरीके से आप करेंगे तो अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा, अब देखे, यह भी एक बहुत important है, normally यह books में नहीं मिलता है, कि may be, यह अलगला करके लिखा हुआ है, may be, और यह साथ में लिखा हुआ हुआ, इन दोरों में क्या difference है, देखे, इन दोरों में भी difference है, ठीक है, तो इसमें आ सकता है, लेकिन यह जो may be है, यह adverb है, और adverb को हम कहां लगाते हैं, या तो वर्ब से पहले, या sentence के शुरुआत में, यह मैं भी आपको समझा रहा हूँ, तो इसमें आपको बिल्कुल भी आपको चिंता नहीं करनी है, और बिल्कुल भी confused नहीं होना है, बहुत ज़्यादा क्या होता है, लगा रहता है उसमें, इसलिए may be को आप perhaps से, या possibly से, या potentially से replace कर सकते हैं, क्योंकि may be एक adverb है, अभी आपको अच्छा तरीके से समझ में आ जाएगा, देखें, may be क्या होता है, एक bottle verb है, इसका मतलब होता है, simple, possibly, अब इसमें एक चीज़ समझें, देखें, अब आपको, ये समझ में नहीं आ रहा होगा, कि पता कैसे पड़ेगा, कि कहां पर कौन सा word सही है, या कहां पर कौन सा word लगाना है, देखें, ये जो may be है, इसको यदि आप perhaps से replace कर सकते हैं, तो may be आप लगा सकते हैं, और इस may be को, ये वाला may be, इसको आप might be से replace कर सकते है हैं, तो ये सही है, यानि ये may be, perhaps replace हो जाएगा, और ये may be might be से replace हो जाएगा, यदि replace हो जाता है, तो sentence सही, otherwise गलत है, simple सा trick है, देखें, यहाँ पर मैंने बताया है, कि may be, जो जुड़ा हुआ रहता है, may be, जो है, वो adverb है, that means perhaps, ठीक है, possibly, या potentially, adverb में आखरी में क्या होता है, dramatically, ठीक है, rapidly, ये सारे adverb है, तो इसलिए इसको, ये adverb माना जाता है, may be, ये sentence में, या तो शुरुआत में आएगा, या वर्ब से पहले इसको आप लगा सकते हैं, लेकिन जो may be है, अलग-लग वाला may be, वो subject के बाद आता है, model verb की तरह है, अब देखिए, may be, it will stop raining soon, अब से समाप्त हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपने बोल दिया, may be, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, तो ये किस से related है, may be, may be, ये will stop से related है, या ये वर्ब को मोडिफाई कर रहा है, इसलिए ये adverb है, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पर देखिए, I thought Susie would be here by now, तो दूसरा व may be है, ये sentence के शुरुआत में, या वर्ब से पहले, वर्ब को मोडिफाई करता है, ये इसलिए adverb है, और may be जो अलगलग है, वो तो simple adverb है, वो तो simple model verb है, जैसे दूसरी model verbs से use होती है, यहाँ पर देखिए, may is a model verb which indicates possibility, he may be lost, यहाँ पर इस may be को might be से replace भी कर सकते है, he might be lost, मत लब हो सकता है, वो खो गया हो, possibility के लिए बोल ले है, this may be the best website, तो यहाँ पर तो simple model verb है, subject है, ये subject है, ये verb है, और ये adjective है, ठीक है, this may be subject के बाद आएगा, ये simple, और ये जो may be है, जो जुड़ा हुआ रहता है, वो वर्ब से पहले, या sentence के शुरुआत में आएगा, अब इस used to talk about typical occurrences, जो जैसा कि माना जाता है कि इस situation में ऐसा हो सकता है, तो situation में आप में लगा सकते हैं, देखें, drivers may feel tired if they do not take a break every two hours, मतलब drivers जो हैं, वो हर दो गंटे के बाद यदि ब्रेक नहीं लेते हैं, तो वो ठकान फील्ड कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं probability बता रहा हूँ, इस तो इसका मतलब यह हो जाएगा कि 100 में से 100 drivers को ऐसा लगता है, कि हर दो गंटे के बाद उनको ठकान लगती है, लेकिन सभी drivers के साथ ऐसा नहीं होता है, यहाँ पर आप cable एक simple probability बता रहे हैं, इसलिए may यहाँ पर appropriate होगा, मतलब ऐसा situation में ऐसा हो सकता है, ऐसे होने की probability है, तो इस situation में आप में लगाएंगे, ठीक है, तो ऐसे आपको इनको सबजना है, अब यह देखिए, Speculate about past actions, past actions के बारे में जब आप speculate करते हैं, आपको लगता है कि ऐसा हो सकता है, ऐसे होने की संभाब ना है, तो उसमें आप may have लगाते हैं, may have, may have, could have, should have, इन सभी के साथ verb की third form आप लगाएंगे, देखिए, he is late, I think she may have missed her plane, वो late है, हो सकता है कि उसने train miss कर दी हो, यहाँ पर चुकि यह have लगा हुआ है, इसने वर्पी third form आईगी, it may have already been broken before you bought it, मतलब आपके खरीदने से पहले हो सकता है, यह पहले से ही तूटा हुआ हो, तो यहाँ पर may have been हमने लगाया है, क्योंकि हम एक situation की बात कर रहे हैं यहाँ पर, it may have been broken, ठीक है, हो सकता है, यह तूटा हुआ हो, तो broken क्या है, ब्रोकन किसी चीज की situation बता रहे हैं कि वो तूटा हुआ है, adjective है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो ना बता रहे है, तूटा हुआ हो सकता है, तो इसलिए have के साथ यहाँ पर been लगाया है, हमने, इसको आप अच्छे तर noise, it may have been a dog outside our window. तो यहाँ पर देखिए, एक व्यक्ति बोल ला है कि वो noise कैसा था, तो यहाँ पर हम बोल लाए है, यहाँ पर एक दूसरा व्यक्ति बोल ला है कि यह dog हो सकता है, हो सकता है कि वो dog हो, तो हो ना हम बता रहे हैं, तो इसलिए, बीन यहाँ पर हमने dog के साथ लगाया है, तो बिल्कुल भी आपको confused नहीं होना है, यह सारे sentence आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएंगे, अब देखिए, she is late, I think she may have missed her plane, क्या गलती है इसमें? इसमें देखिए, have के साथ अबर भी third form आनी चाहिए, third form नहीं लगाई, first form लगाई, इसमें यह गलत हो गया, यहाँ पर देखिए, it may have already been broken before you buy it, before you bought it होना चाहिए, क्योंकि past tense की इसमें बात हो रही है, आपके खरीदने से पहले ही यह तूटा हुआ हो सकता है, देखने पर इस sentence ही लग रहा है, लेकिन यहाँ पर बाय के स्थान पर इसमें बहुत आएगा, what was the noise, it may have been dog, अब dog countable है, तो यहाँ पर क्या लगाएंगे हम, a लगाएंगे, it may have been a dog, outside the window, तो इस तरीके से यह sentences हम करते हैं, अब देखिए, यह दो फ्रेज़ेज आपने देखिया होंगे, may as well and might as well, ठीक है, क्या मतलब होता है, may as well and might as well का, तो यह भी exam में पूछे जाते हैं, may as well and might as well, देखिए, इन expressions का हम कभी यूज करते हैं, यह वैनल हम पर लेखा हुआ है, इसको आप देख सकते हैं, इस expressions can be used to suggest that you will do something because there is nothing better or more interesting to do, सबोज आप एक situation में बैठे हैं, और वहाँ पर आपको लग रहा है कि इससे अच्छा कुछ करने के लिए नहीं है, ठीक है, इससे interesting कुछ करने के लिए नहीं है, तो उन situations में, मतलब टीवी पर कुछ भी नहीं आ रहा है, क्योंकि इससे अच्छा कुछ करने को नहीं है, तो ये इस sentence का मतलब होता है, देखें, स्टेडियम में कोई बात कर रहा है, यहां पर देखें, हमारी टीम 50 पॉइंट से लूज कर रही है, क्योंकि वो जीतेंगे तो हैं नहीं, तो इसलिए यहां बैटने का कोई फाइदा नहीं है, तो जब ऐसी situations की बात होती है, जिसमें कुछ और करना, कुछ और interesting करना अच्छा नहीं है, या कुछ करने को नहीं है, तो उस situation में हम may as well and might as well, इनको use करते हैं, और इनके साथ वर्ब की first form हम लगाते हैं, दोनों expression काफी important हैं, कि हम ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास कुछ बैटर करने को नहीं है, must को, must को हम use करते हैं, strong possibility को दिखाने के लिए, जैसे देखिए, he stays in five star hotel and travels by flight, he must be very rich, वो five star hotels में रुखता है, travel और flight से जाता है, इसका मतलब क्या है, वो जरूर वो बहुत rich होगा, तो he must be very rich, यहाँ पर आप must be के स्थान पर, यदि maybe लगाएंगे इस sentence में, तो यह sentence गलत हो जाएगा, क्योंकि context क्या बोला है, context यह बोला है, कि वो five star hotel में रुखता है, फ्लाइट से जाता है, तो वो गरीब नहीं हो सकता, he must be, वो जरूर rich होगा, तो इस sentence में, चुकि हम strong possibility बता रहे हैं, इसलिए must be के स्थान पर, यहाँ पर, maybe या might be, जो है वो गलत होगा, अब देखे, he stayed in five star hotels, and traveled by flight, he, यह past में है, तो must be का जो past होता है, वो होता है must have been, must be का जो past होता है, वो होता है must have been, यहाँ पर यदि आप must be लगाएंगे, तो यह sentence गलत हो जागा, यह तो सही है, लेकिन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर must have been आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर must be लगा दिया है, क्योंकि past की बात हो रही है, इसके sentence है, गलत, यह वाला sentence गलत है, तो आपको context को समझना है, reading-based grammar को आपको strong करना है, और common sense approach को अपनाना है, आपको यह सारी चीज़ा समझना है, और बहुत जदा grammar के बारे हैं, बहुत जदा आपको critical नहीं होना है, अब देखें, यह एक important है, यह काफी important है, my father may possibly, नहीं नहीं, इसमें एक second अभी में बता रहा हूँ, हाँ, यह है actually, सही, देखें, यहाँ पर क्या लिखा है, do not use possibly and likely with may and might, क्या मतलब इसका, कि एक sentence में आप may भी यूज़ कर रहे हैं, या फिर may के स्थान पर might यूज़ कर रहे हैं, और उसके साथ आप possibly भी लगा रहे हैं, और likely भी लगा रहे हैं, तो यह superfluous हो जाएगा sentence, क्योंकि may और might के द्वारा हम संभाबना बताते हैं, और possibly और likely के द्वारा भी संभाबना बताते हैं, तो या तो आप may यूज़ करिए, या फिर possibly यूज़ करिए, may possibly नहीं, मतलब ये दोनों साथ में नहीं आएंगे, ये देखिए, my father may possibly come tomorrow, ये गलत है, यहाँ पर may भी लगा दिया, possibly भी लगा दिया, इसलिए sentence गलत हो गया, father will possibly come tomorrow, या फिर ऐसे बोलिए, तो ये sentence सही है, ठीक है, अब देखे, यहाँ पर मैं आपका रिवीजर करा रहा हूँ, और sentences के थू मैं आपको revise करा हूँगा, इसमें जो इससे पहले की वीडियो क्लास है, उसमें मैंने जो जो चीए एक्स्पेन की है, वो सारा आपका revise हो जा the government cannot be able to contain, देखे, यहाँ पर यह जो sentence है, इसमें be able to भी लगा दिया और cannot भी लगा दिया, दौनों का मतलब एक ही होता है, दौनों योगता को बताते हैं, capacity को बताते हैं, तो या तो be able to लगाई है, या cannot लगाई है, तो यहाँ पर चुकी verb की first form लगी है, और verb की first form जुरती है, can के साथ, cannot या can के साथ, तो इसलिए be able to यहाँ पर नहीं आएगा, यानि be part में इसमें गलती है, यह sentence होगा आपका, the government cannot contain encephalitis by spending just 1% of GDP on health sector, बना गौर्मेंट रोक नहीं सकती, incephalitis बीमारी को contain नहीं कर सकती, यानि रोक नहीं सकती, GDP का केबल 1% health sector पर खर्च करके वो इस भेंकर बीमारी को रोक नहीं सकती, contain का मतलब है उसको रोकना, second sentence देखिए, the police think that he may be there yesterday, अब yesterday की बात हो रही है, तो मे का past equivalent आएगा, या study ने चुकी past है, इसलिए मे का past equivalent क्या होता है, might, तो ये गलती है, इसमें B part में गलती है, अब ये देखिए, he may live long, he said, his sad mother prayed, उसकी दुखी मदर ने बोला, कि वो भगवान करें कि वो लंबी उम्र, जी है, he may live long, क्या ये structure सही है, सही structure होगा, may he live long, यानि ये पात इसमें गलत है, he returned the purse, though he could keep it very easily, इसमें हम क्या बोला है, देखिए, context क्या बोला है, कि उसने पर्स को return कर दिया, लेकिन वो पर्स को रख सकता था, could keep का मतलब होता है, कि उसने रखा, वो रख सका, लेकिन could have kept का मतलब होगा, रख सकता था, उसने उस पर्स को बापिस कर दिया, लेकिन वो उस पर्स को बहुत आसानी से अपने पास रख सकता था, could have kept का सही sense निकलेगा, could keep, could के साथ verb की first form आती है तो grammatically तो ये सही है लेकिन context इसका सही नहीं निकल रहा यही होता है context, यही आपको समझना है तो आप बोलेंगे could have kept have के साथ verb की third form आप लगाएंगे second path इसमें आपका ये गलत है अब देखिए कुछ और sentence इसमें total sentence के थूँ आपको revision करबा हूँगा if you get good marks I shall happy as much as you यदि आपको अच्छे marks मिलते हैं तो मैं उतना ही खुश होँगा जितने आप हैं तो I के साथ shall तो लगा दिया लेकिन इसमें be नहीं है I shall मैं खुश होँगा तो होने के लिए भी तो वर्प चाहिए यहाँ पर आपको तो shall लगाते हुए आप यहाँ पर बोलेंगे I shall be happy शेल अकेला नहीं आएगा बी बाच में इसमें गलती है ठीक है यह वाला sentence देखिए Are you used to get up early at 4 a.m क्या मतलब इसका जब हम जब ismr के साथ के ismr इसके साथ हम यूस्टू का प्रियोग करते हैं तो उसमें used to के साथ वर्ब की हम ing form लगाते हैं यह इससे पहले वाला जो वीडियो क्लास उसमें मैंने explain किया था कि जए gerund form क्यों आता है इसमें Are you used to क्या आप अभ्यस्त हैं किस चीज के अभ्यस्त हैं वहाँ पर उस चीज का नाम आएगा मतलब नाउन आएगी और नाउन होती है जरंड form यानि यहाँ पर ing form यहाँ पर आपको लगाना पड़ेगा ठीक है काफी अच्छा यह sentence है यह first video में इससे पहले का जो previous video है उसमें मैंने यह used to का concept बहुत अच्छे तरीके से बताया है तो इसको आप चाहें तो एक बार और देख सकते हैं यहाँ पर देखिए आर नॉलेज ओफ हिस्ट्री डिसंट कम टू आर हैल और सम्टाइम्स वी इवन फेल टू रिमेंबर फू इन वेंटिर अमेरिका यह एक टिपीकल SST सेंटेंस है अमेरिका को किसी व्यक्ती ने इन वेंट नहीं किया है उसको डिस्कवर किया है क्योंकि वो पहले से ही इग्जिस्ट करता था इन वेंट का मतला होता है किसी नई चीज को इजाच करना डिस्कवर का मतला होता है उसको खोजना वो पहले से ही वहाँ पर था तो invented word गलत है यहाँ पर यहाँ पर आएगा discover ठीक है very soon I realized that his brother देखें, realized किसमें है? past में है past के साथ यहाँ पर is नहीं आएगा यहाँ पर आएगा was तो यह see path में इसमें गलती है ठीक है तो इन sentences को एक बर और देखते हैं he remembered that his visa will be expired in a month remembered का मतलब क्या है? past tense है तो will be का past tense क्या होता है? would be तो be part में कलती है next देखिए my brother thinks that somebody must have dared dared को main word भी तरह ही यूज़ किया है यहाँ पर इसलिए ed form है जो की सही है must have dared must have dared must have dared him to steal must have dared him to steal किसी ना उसको चैलेंज किया होगा scooter चुटर चुटाने के लिए तो चुकि dared को हमने main word भी तरह यूज़ किया है यहाँ पर dare not जो होता है वो model होता है लेकिन simple dare और simple need वो main word भी तरह काम करती है तो यहाँ पर to होना चाहिए dare him to steal meet his boss during a meeting वो अपने boss से मिलने की हिम्बत नहीं करता meeting के दोरान तो यहाँ पर तो dare है तो dare तो सही है does not लगा है dare की first form है इसके साथ तो two आएगा यह सही है she dare not face his boss during a meeting यह sentence सही है क्योंकि dare not जो होता है वो क्या होता है model होता है model के साथ वर की first form लगा दी यहाँ पर यह सही है ठीक है तो इन video classes को इन video classes को कई कई बार आप देखिए दो या तीन बार देखिए यह सारे concepts आपको अच्छ तरीका से याद हो जाएंगे और इस video class को देखने से पहले इसका जो part one है उसको आप जरूर देखें और definitely यह सारे concepts clear होंगे और इसके बाद इसका next next path आपको देखना है ठीक है तो इस video class में इतना ही अब मैं आप से बिलूँगा next video class में thank you